आज के वीडियो में हम बात करेंगे कतर के free visa on arrival के बारे में Ministry of Interior of State of Qatar ने हाल ही में announce किया है कि इंडिया, पाकिस्तान और इरान के citizen को अब arrival पर free visa मिलेगा इसके लिए उनके पास confirmed hotel reservation होना चाहिए और जितने दिन का hotel reservation होगा उतने ही दिन का visa issue किया जाएगा इस visa को maximum 60 days के लिए extend किया जा सकता है और उसके लिए आपको अपनी hotel reservation भी extend करनी होगी इस visa के लिए आप किसी भी अपनी choice की website से booking नहीं बना सकते बलकि आपको discover Qatar की website से ही hotel booking करनी होगी इस visa के लिए आपके पास 6 मन्त से ज्यादा दिनों तक valid passport होना चाहिए confirmed return ticket, discover Qatar website से की गई confirmed hotel reservation, departure से within 48 hours किये गए PCR test की negative report और एहतराज platform पर registration के बाद मिलने वाला approval इस visa के लिए mandatory है तो अब एक बार देख लेते हैं एहतराज platform पर किस तरह से registration करना है register करने के लिए सबसे पहले आपको new user registration करना होगा registration करने के बाद आपको email में activation link आएगा उस पर click करने के बाद आपको login करना है और register a new request पर जाकर इस तरह से आपको information भरनी है तो सबसे पहले travel information, उसके बाद passenger information और उसके बाद undertaking के बाद आप इसे submit कर सकते हैं इस visa के लिए जो आपको bookings बनानी है वो आपको इस website पर आकर बनानी है discoverquotter.qa यहाँ पर एक बार हम price देख लेते हैं hotels का जो इस website पर available है उनके normal websites पर क्या price है तो एक हम price comparison करके देख लेते हैं फिलहाल check-in 29th April और check-out 1st May के लिए हम check कर रहे हैं for 2 guests इस सारे hotel आ जाएंगे शुरू में 4 star hotels हैं हम check करते हैं golden tulip दोहा के लिए इस website पर क्या price है और normal search में क्या price दिखाई देगा तो फिलहाल 6.25 room only दिखाई दे रहा है room only मतलब इसमें कोई meal शामिल नहीं होगा इसका total price दिखा रहा है 6.25 QAR अब इस होटेल को इन ही dates के लिए हम किसी और website पर check करते हैं फिलहाल अगोडा पर सबसे सस्ता दिख रहा है let's check out Agoda तो जो 6.25 QAR है वो INR में दिखा रहा है 13,090 रूपीज वहीं अगोडा पर जो कि सबसे सस्ता हमें दिखा था online search करने पर same dates के लिए वही room room only plan पर दिखा रहा है 13,130 रूपीज में so almost similar price है ऐसा नहीं है कि अगर hotels उन्होंने mandatory उस website से book करने के लिए बोला है तो price काफी high रहेगा तो price almost same है बलकि कम ही है तो ये थी सारे information कतर के free visa on arrival के बारे में मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ